जैसा कि आप सभी को पता होगा कि आज यानी कि 21 जुलाई 2020 को लालजी टंडन साहब का निधन हो गया है, इनकी मृत्यु हो गई है। तो भगवान से ऊपर वाले से दुआ करिए कि इनकी आत्मा को शांति मिले। मुझे लगा कि आप लोगों को इनके बारे में बता देना चाहिए, यानी कि इनके एक जीवन के बारे में बता देना चाहिए कि इनका सफ़र कहाँ से शुरू हुआ है और जाके कहाँ ख़त्म हुआ है। तो आज हम लोग लालजी टंडन साहब की जीवन परिचय देखते हैं, यानी कि इनकी बायोग्राफी देख लेते हैं। ये मध्य प्रदेश के गवर्नर थे, यानी कि राज्यपाल। जब से इनकी तबीयत खराब थी तो कारभार किसने, आनंदीबेन पटेल साहब ने संभाला हुआ था, लेकिन यही मेन राज्यपाल थे। तो एक देख रहे होंगे स्क्रीन पर सामने आपकी लालजी टंडन साहब की पिक्चर्स है, हंसता हुआ चेहरा दिख रहा है आपको। लालजी टंडन साहब भारतीय वरिष्ठ राजनीतिज्ञ और मध्य प्रदेश के बाईसवें, कितने नंबर के, बाईसवें और वर्तमान राज्यपाल के रूप में कार्यरत हैं। याद रखिए, वर्तमान यहाँ इसलिए लगा रहा हूँ क्योंकि इन्हीं के पास कार्यभार था, लेकिन अभी कुछ ही दिन पहले जब मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह की सरकार में जो मंत्री पद का, मंत्रियों का विस्तार हो रहा था, उस समय कार्यभार संभाला हुआ था आनंदीबेन पटेल साहब ने। लालजी टंडन साहब लखनऊ से चौदहवीं लोकसभा के सदस्य भी रह चुके हैं। किसके? चौदहवीं लोकसभा के सदस्य भी रह चुके हैं। इन्हें कहा जाता है कि अटल बिहारी वाजपेयी के बहुत ही करीबी रहे हैं, सहयोगी थे। उन्होंने वाजपेयी जी के चुनाव क्षेत्र लखनऊ की कमान संभाली थी। 2004 में लोकसभा चुनाव की पूर्व संध्या पर अपने जन्मदिवस के अवसर पर साड़ी बांट रहे थे, जिसमें भगदड़ मच गई और 21 महिलाओं की मौत हो गई थी। इसके लिए इस विवाद में भी ये चर्चित रहे हैं काफ़ी। इसके बाद उन्हें सभी आरोपों से मुक्त भी कर दिया गया था। उसके बाद 21 अगस्त 2018 को इन्हें बिहार के राज्यपाल के रूप में बनाया गया। उसके बाद आपने देखा कि 20 जुलाई 2019 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल भी नियुक्त किए गए थे। 20 जुलाई 2019 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल नियुक्त किए गए थे। अगर इनके हम लोग जन्म की बात करें कि इनका जन्म कब हुआ, तो आप देखेंगे कि लालजी टंडन साहब का जन्म आपका इनका 12 जुलाई 1935 को लखनऊ में हुआ था। बारह अप्रैल सॉरी बारह अप्रैल 1935 को कहाँ हुआ था? लखनऊ में, अंग्रेजों के समय, समझ रहे हैं। उनके पिता का नाम शिवनारायण टंडन और उनकी जो माता थी उनका नाम था अन्नपूर्णा देवी। 26 फरवरी उन्नीस सौ अंठावन में कृष्णा टंडन ने से उसका उनका विवाह हो गया, यानी कि उनकी पत्नी थी कृष्णा टंडन। उनके तीन बेटे थे। क्या थे? उनके तीन बेटे थे टंडन साहब के। उनके बेटे गोपाल जी टंडन, जो कि इस समय उत्तर प्रदेश की योगी सरकार में मंत्री भी आपको देखने को मिलेंगे। ये बीजेपी की काफ़ी करीबी रहे हैं, इसलिए बीजेपी से जुड़े हुए थे।
उसके बाद टंडन जी ने काली चरण डिग्री कॉलेज से स्नातक की डिग्री प्राप्त की थी। किस कॉलेज से? कालीचरण डिग्री कॉलेज से स्नातक की डिग्री प्राप्त की। करियर के न की अगर हम लोग शुरुआत की बात करें तो शुरुआती जीवन में लालजी टंडन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़ गए, आरएसएस। किससे? आरएसएस से जुड़ गए। आप लोग जानते हैं कि जितने भी बीजेपी में बड़े नेता, खास बड़े नेता देखेंगे, आपके प्रधानमंत्री मोदी साहब को भी देखेंगे, ये भी शुरुआती दिनों में आरएसएस से जुड़े हुए थे। और अभी भी कहते हैं ना कि बीजेपी की विचारधारा और आरएसएस की विचारधारा एक ही है। तो अभी तक जितने भी प्रधानमंत्री बनाए जाते हैं तो उसमें हस्तक्षेप स्वयंसेवक संघ का ही रहता है, लेकिन स्वयंसेवक संघ इस बात को नहीं मानता है। लेकिन सभी लोग जानते हैं कि इनडायरेक्ट उसी का सपोर्ट रहता है। इसी दौरान पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के संपर्क में आए। इसके बाद उनका करीब पाँच दशक तक अटल बिहारी वाजपेयी से संबंध कायम रहे। पिछले दिनों अटल बिहारी वाजपेयी के देहांत पर लालजी टंडन टंडन काफ़ी परेशान रहे थे, क्योंकि कहा जाता है कि आप जानते हैं कि बहुत ही करीबी थी, बहुत ही इनकी पटती थी अटल बिहारी वाजपेयी से। लखनऊ की सड़कों पर अटल और लालजी टंडन के साथ के तमाम किस्से लोगों की जुबान पर रहते हैं। और आपने देखा है कि बाद में लालजी टंडन ने वहीं से चुनाव लड़ा चौदहवीं लोकसभा में 1978 से उन्नीस सौ चौरासी तक और 1990 से उन्नीस सौ छियानवे तक लालजी टंडन दो बार उत्तर प्रदेश के विधान परिषद के सदस्य भी रहे हैं। आप लोग समझिए कि कई राज्य ऐसे भी हैं जिस तरह से आप लोकसभा में और राज्यसभा देखते हैं केंद्र में, उसी तरह विधानसभा भी होती है और विधान परिषद भी होती है। लेकिन एक कई कुछ ही राज्यों में है, उत्तर प्रदेश बिहार में हो गया, छह राज्यों में बचा हुआ है, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और उसके बाद तेलंगाना और आपका महाराष्ट्र, क्योंकि जम्मू कश्मीर से आपका हटा दिया गया है, पहले सात था, क्योंकि आपने देखा है दो भागों में जम्मू कश्मीर को बांट दिया गया है। तो जम्मू कश्मीर में विधानसभा है, लेकिन अभी आगे जो भी जनगणना होगी उसमें मालूम चलेगा कि कितनी सीटें हैं, क्या-क्या यहाँ बदलाव हुआ है। 2021 की जनगणना के बाद आपको सही आंकड़े वहाँ के पता चल जाएंगे। तो ये दो बार उत्तर प्रदेश की विधान परिषद से सदस्य भी रहे। इस दौरान उन्नीस सौ इक्यानवे से बानवे की यूपी सरकार में वह मंत्री भी रहे। इसके बाद उन्नीस सौ छियानवे से 2009 तक लगातार तीन बार चुनाव जीतकर विधानसभा भी पहुंचे लालजी टंडन साहब। उन्नीस सौ संतानवे में वह नगर नगर विकास मंत्री भी बने। यूपी विधानसभा में विपक्ष के नेता भी रहे। मायावती और कल्याण सिंह की सरकार में कैबिनेट मंत्री भी रहे। मायावती और कल्याण सिंह की सरकार में कैबिनेट मंत्री भी रहे। आपको पता होगा कि मायावती को एक बार सपोर्ट देकर बीजेपी ने भी मुख्यमंत्री बनाया था, तो उसी समय की बात की जा रही है।
2004 में लोकसभा के चुनाव की पूर्व संध्या पर अपने जन्मदिवस के अवसर पर, पहले भी बात कर चुके हैं, साड़ी बांट रहे थे जिसमें भगदड़ मच गई और 21 महिलाओं की इसमें मौत हो गई। इसके बाद उन्हें सभी आरोपों से दोष मुक्त भी कर दिया गया, यानी कि वरी कर दिया गया। 2009 में जब पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी राजनीति से दूर हुए तो उनकी ऐतिहासिक लखनऊ लोकसभा सीट खाली हुई, तो लालजी टंडन को ही बीजेपी ने उस उनका उत्तराधिकार सौंपा। आप इसी से इसका अंदाजा लगा सकते हैं कि कितने करीबी रहे होंगे अटल बिहारी वाजपेयी के। लालजी टंडन ने चुनाव आसानी से जीता और लोकसभा सदस्य भी बने। मई 2009 में वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की रीता बहुगुणा जोशी ने से चालीस हजार वोटों के अंतर से लखनऊ से पंद्रहवीं लोकसभा के लिए चुने गए। यह सीट उन्नीस सौ इक्यानवे की पूर्व भाजपा अध्यक्ष अटल बिहारी वाजपेयी के पास लगातार चार बार से थी। भारी चुनाव खर्च के बावजूद बहुजन समाजवादी पार्टी वासापा के अखिलेश दास सत्तर हजार वोटों से पीछे रहे। याद रखिए, अब जो रीता बहुगुणा जोशी साहब हैं ये आपकी बीजेपी में आ चुके हैं अब, तो पहले ये बीजेपी में शामिल नहीं थी, कांग्रेस की थी। तो ये दल बदल होता रहता है टाइम टाइम पर। बिहार के राज्यपाल के भी रूप में इन्होंने काम किया टंडन साहब ने, जो राज्य विश्वविद्यालय की अकादमी गतिविधियों को व्यवस्थित बनाने के लिए प्रशंसा भी इनको मिली बिहार में। 20 जुलाई 2019 को टंडन को आनंदीबेन पटेल की जगह मध्य प्रदेश के बाईसवें ट्वेंटी टू वे राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया। लालजी के टंडन ने अपनी एक किताब भी लिखी है, अनकहा लखनऊ। इसमें कई इन्होंने खुलासे भी किए हैं। इन्होंने लिखा, इसमें उन्होंने लिखा है कि पुराना लखनऊ के लक्ष्मण टीले के पास बसे होने की बात कही है। उनके अनुसार लक्ष्मण टीला का नाम पूरी तरह से मिटा दिया गया है। अब यह स्थान टीले वाली मस्जिद के नाम से जाना जाता है। टंडन के अनुसार लखनऊ की संस्कृति के साथ भी जबरदस्ती हुई है। अभी आपको मालूम हो कि मुस्लिमों का ज़्यादा नाम चलता है कि लखनऊ मुस्लिमों की नगरी रही है, तो यहाँ उनके लक्ष्मण टीले का नाम लेने की पूरी प्रक्रिया इसलिए बताई गई है कि ये हमारे आरएसएस से जुड़ा है, यानी कि हमारे हिंदुओं से जुड़ा हुआ नगर है लखनऊ, इसी को विवाद माना जाता है। समझ रहे हैं आप लोग। अपनी किताब में लालजी टंडन ने पार्षद से लेकर कैबिनेट मंत्री और दो बार सांसद तक का जो आठ दशक से अधिक का सामाजिक और सियासी सफर भी दर्ज किया है इन्होंने। जैसा कि अभी आपने देखा है कि नेपाल कह रहा है कि अयोध्या जो है वो नेपाल में था, ना कि उत्तर प्रदेश वाला अयोध्या है, असली अयोध्या। तो इस तरह के विवाद चलते रहते हैं, नेता करते रहते हैं इस तरह के, इसलिए इसमें ज़्यादा अचंभित मत हुआ करिएगा।
लालजी टंडन के अनुसार लखनऊ के पौराणिक इतिहास को नकार नका नवाबी कल्चर में कैद करने की कुचेष्टा के कारण यह हुआ है। लक्ष्मण टीले पर शेष गुफा थी, जहां बड़ा मेला भी लगता था। खिलजी के वक्त यह गुफा ध्वस्त की गई, यानी कि मुस्लिम मुस्लिम शासकों ने इसे ध्वस्त कर दिया और मुस्लिमों ने अपना आधिपत्य ठोक दिया इस पर। कहने का मतलब सीधा सा इतना है। बार बार इसे ध्वस्त किया जा रहा है और यह जगह टीले में तब्दील हो गई। औरंगजेब ने बाद में यह यहाँ एक मस्जिद भी बनवा दी। एक तरह से आप सोचिए कि ये सभी काम होते हैं रोटी सेकने के लिए। अब आप सोचते हैं कि बीजेपी आती है तो वो भी फिर बीएसपी आएगी, एसपी आएगी या कांग्रेस आएगी, तो अपने अपने हिसाब से रोटियां सेकते रहते हैं। तो इसके बारे में ज़्यादा मत पढ़ा करिएगा। बीमारी की बात करें तो आपको पता हुआ कि लालजी टंडन की अचानक तेरह जून को तबीयत खराब हो गई, जिसके बाद उन्हें राजधानी के लखनऊ के मेदांता अस्पताल में भर्ती भी कराया गया। हालांकि उनकी कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव आई थी इस समय। लखनऊ के मेदांता हॉस्पिटल के medical director doctor Rakesh Kapoor ने बताया कि राज्यपाल टंडन को बुखार आ रहा था, इस कारण उन्हें अस्पताल लाया गया था। डॉक्टर ने कोविड टेस्ट भी कराया, जिसकी रिपोर्ट नेगेटिव आई थी। क्या आई थी? नेगेटिव आई थी। इसमें कोई उन्हें कोरोना पॉजिटिव नहीं पाए गए। लास्ट में बता देता हूं कि लालजी टंडन का निधन की बात करें अगर 21 जुलाई 2020 को सुबह लखनऊ के मेदांता हॉस्पिटल में इनका निधन हो गया। यहाँ उनकी जीवन की रासलीला खत्म हो चुकी है। ठीक है, तो दुआ करिए ऊपर वाले से उनकी आत्मा को शांति मिले। ठीक है।